हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज का हमारा विषय है विवाह का रिश्ता नहीं हो पाता है, बार बार रिश्ते आते हैं लेकिन बात नहीं बन पाती है। आज इसी से संबंधित एक योग के बारे में चर्चा करेंगे और इस योग के प्रभाव से आर्थिक स्थिति भी कमज़ोर रहती है, आर्थिक संकट भी आ सकता है। इसके अलावा सबसे बड़ी बात, यदि आप ऋण लेकर कोई काम करते हैं, बैंक से लोन उठाकर या किसी से उधार पैसा लेकर आप व्यापार शुरू करते हैं, तो फिर वहाँ पर व्यापार भी ढंग से नहीं चल पाता है और पैसा भी समय पर नहीं चुका पाते हैं। ऐसी स्थिति भी इस योग से देखी गई है। इसके अलावा इस योग के प्रभाव से व्यक्ति का स्वभाव भी बड़ा तेज रहता है और वाणी पे यदि संयम न रखे तो परिवार में भी क्लेश, झगड़ा, समस्या रहती है। विवाह के बाद भी समस्या रहती है और जो इच्छा करे अगर उसकी पूर्ति न हो पाए तब भी समस्या रहती है। तो कुल मिलाकर आर्थिक स्थिति भी प्रभावित होती है, पारिवारिक स्थिति भी प्रभावित होती है और विवाह में भी समस्या रहती है। बार बार रिश्ते आते हैं और बात नहीं बन पाती है। छोटे से योग के बारे में जानकारी दूंगा। ज्योतिष का यह तो केवल एकमात्र योग है, ऐसे अनेक योग ज्योतिष शास्त्र में लिखे हैं, उनको ध्यान से देखना होता है, समझना होता है। तो यहाँ पर सप्तम भाव की बात नहीं कर रहा हूँ, यहाँ आप एक कुंडली देखें और इस योग को समझें। आपके सामने एक वृश्चिक लग्न की कुंडली बनी हुई है, केवल आपको राहु को देखना है। यदि कोई लड़का है या लड़की है उसकी कुंडली में, या अन्य आयु का भी हो सकता है, पुरुष है स्त्री है, उसकी कुंडली में यदि राहु दूसरे भाव में धनु राशि पर विराजमान है तो ऐसी स्थिति में समस्या रहती है, कौटुंबिक परेशानी रहती है। विशेषकर राहु यदि बलवान हो, 12 से 20 डिग्री के बीच में हो, 12 से 18 डिग्री के बीच में हो तो और ज़्यादा परेशानी वाली स्थिति बनती है। वैसे राहु किसी भी अंश पर हो, इस भाव में है तो समस्या रहती ही है। इस बात को समझना बहुत ज़रूरी है। तो कुंडली में ये जो स्थिति है, अगर आपने यह स्थिति देख ली तो आप समय रहते ही जागरूक हो जाएं। अब इसका उपाय क्या करें? तो उपाय से पहले एक बात और समझ लें कि यदि आप व्यापारी हैं या खुद का कोई काम करना चाहते हैं, नौकरी बहुत अच्छी चल रही है, अच्छा पैसा नौकरी में मिल रहा है, फिर भी अगर आपका विचार हो रहा है कि अब कुछ न कुछ व्यापार करूं, या आप किसी के साथ पार्टनरशिप का व्यापार करना चाहते हैं, तब भी आप सावधान हो जाएं। आपको अपनी कुंडली खोलकर देखनी होगी। अपनी कुंडली खोलें और देखें कहीं राहु की महादशा तो नहीं आने वाली है, क्योंकि यह योग तभी विशेष रूप से प्रभावी रहेगा। यह अशुभ स्थिति तभी विशेष रूप से प्रभावी रहेगी जब राहु की महादशा भी आने वाली हो या चल रही हो या अंतर्दशा राहु की ही हो, तो उस समय बिल्कुल सावधानी से चलेंगे तो ठीक स्थिति रहेगी, अन्यथा समस्या रह जाती है, समस्या बढ़ जाती है। अब जैसे एक व्यक्ति है, चाहे महिला हो, पुरुष हो, लड़की हो, लड़का हो, मान लीजिए उनकी स्थिति बहुत अच्छी, आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी है, लेकिन नौकरी अच्छी चल रही, लेकिन मस्तिष्क में आया कि अब कुछ अपना ही करें, अपना व्यापार करें, लेकिन अगर उन्होंने इस राहु की महादशा पर ध्यान नहीं दिया और कुछ समय बाद, साल या दो साल बाद या तीन साल बाद उनको राहु की महादशा लगने वाली है या कुछ समय बाद ही लगने वाली है, दो चार छः महीने में, और सावधानी नहीं रखी तो आर्थिक संकट, समस्या खड़ी हो जाती है। अगर आप लोन लेकर काम कर रहे हैं तो बहुत बड़ी समस्या यहाँ पर खड़ी हो जाती है। इसके अलावा जैसे आप मकान पर लोन लेते हैं, वाहन पर लोन लेते हैं या बहुत महंगा वाहन खरीद लेते हैं, मकान पर भी दुनिया भर का ज़्यादा लोन ले लेते हैं, तो फिर वहाँ पर फिर समस्या और ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इस विषय को समझना बहुत ज़रूरी है। जो योग मैंने बताया है इसको ध्यान से देखें और समझें। और इसमें सबसे बड़ी बात कि रिश्ते बार-बार आते हैं लेकिन बात पक्की नहीं हो पाती है, कोई न कोई अड़चन आ जाती है। सबसे बड़ी बात, आप अपनी वाणी पर भी संयम रखें। यदि आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, ऐसी स्थिति में इस प्रकार का योग आपकी कुंडली में है, आपको गुस्सा ज़्यादा आता है या बोलने में आप जल्दबाजी करते हैं, तब भी आप सावधानी से बातचीत करेंगे तभी काम बनेगा। बहुत सी बार जैसे सगाई हो चुकी है छः महीने पहले ही शादी के और अब फ़ोन से बातचीत चल रही है, ऐसी स्थिति में मान लीजिए किसी लड़की की कुंडली में ऐसा योग है और वह लड़के से ढंग से बातचीत नहीं करती है या कहीं बातचीत में थोड़ी सी भी बात गड़बड़ हो जाती है तो फिर रिश्ता टूटने का योग बन जाता है। और ऐसी ही स्थिति लड़के के साथ भी हो सकती है। मान लीजिए किसी लड़के की कुंडली में ऐसा योग है तब भी उनको सावधानी रखनी होती है। बहुत सी बार रिश्ते आते हैं लेकिन आप और अच्छा रिश्ता और अच्छा रिश्ता उसके चक्कर में बहुत सारे रिश्ते छोड़ देते हैं, तो वह भी इसी योग के कारण होता है। तो यहाँ पर ये जो आज मैंने स्थिति बताई इसको देखना बहुत ज़रूरी है। बिना इसको देखे समझे फिर आगे बढ़ना ठीक नहीं है। तो आप इस योग को अगर देखते हैं कुंडली में, आपकी कुंडली में वास्तव में ऐसी ही कुंडली है, इसी प्रकार का योग बन रहा है, तो आप सावधान हो जाएं। और अभी तक अगर आप रिश्ते के लिए आगे नहीं बढ़ रहे हैं, आपकी आयु बहुत अधिक हो चुकी है, तो फिर तो आपको ध्यान देना ही पड़ेगा। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आप फिर एकदम चाहेंगे कि रिश्ता आ जाए तो फिर नहीं आ पाता है। अब उपाय में क्या करें तो अधिक से अधिक भगवान शिव की आराधना करें।
इसमें ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप भी कर सकते हैं, महामृत्युंजय मंत्र का जाप भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप अमावस्या या पूर्णिमा या प्रदोष के दिन रुद्राभिषेक भी करवा सकते हैं। भगवान शिव की विशेष पूजा जिसमें रुद्राभिषेक होता है उसको करवा सकते हैं, उससे भी लाभ मिलता है। और इसके अलावा आप चाहें तो राहु के जाप भी करवा सकते हैं, वैदिक मंत्रों के जाप। राहु का वैदिक मंत्र इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा। तो यह जो योग है, इस योग से विवाह के बाद भी समस्या आती है। बातचीत में सावधानी ना रखें या गुस्सा ज़्यादा करेंगे तो कोई लड़की की कुंडली में ऐसा योग है तो पति से अनबन का योग बनता है, या लड़के की कुंडली में ऐसा योग है तो पत्नी से फिर समस्या रहती है, अनबन का योग बनता है और फिर विवाद बढ़ भी सकता है। और धन के मामले में विशेष सावधानी रखनी पड़ती है। जो भी बैंक बैलेंस है उसको सोच समझ कर खर्च करें और यदि बहुत अच्छी नौकरी है तो हो सके जहाँ तक व्यापार ना करें। अगर राहु की दशा आने वाली है तो सावधानी अवश्य रखें। हाँ, कुंडली में यदि गुरु की स्थिति अच्छी है, मान लीजिए केंद्र में गुरु अच्छी स्थिति में बैठा हुआ है तो फिर भी लाभ मिलता है, लेकिन अगर राहु की महादशा चल रही है तो वहाँ समस्या तो अवश्य रहेगी। कुंडली में सप्तम भाव पीड़ित नहीं है, लेकिन इस प्रकार का योग यदि कुंडली में है तब भी वैवाहिक समस्या भी रहती है, पारिवारिक समस्या भी रहती है, आर्थिक समस्या भी रहती है। और अगर उपाय करेंगे तो इसका शत प्रतिशत आपको लाभ भी अवश्य मिलेगा। और सबसे बड़ी बात, वाणी पर संयम रखेंगे तो आपके सारे काम सफल सिद्ध होंगे। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए, लाइक भी कीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य कीजिए, ताकि आने वाले समय में ऐसे छोटे-छोटे योग जो आप आसानी से वीडियो के माध्यम से समझ सकते हैं, क्योंकि मैं यहाँ पर वीडियो को बहुत बड़ा या उसको ऐसी स्थिति मैं यहाँ पर बिल्कुल नहीं बता रहा हूँ जो आपको समझ में ना आए। आपको अपनी लग्न कुंडली देखनी है, लग्न कुंडली के बारे में ही बात कर रहा हूँ। और आपने यदि इस वीडियो को पूरा देखा होगा तो आसानी से आप इस विषय को समझ पाए होंगे। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।